आज प्रधानमंत्री पद के एक और दावेदार मैदान में आ गए। चुनाव से 400 दिन पहले आज तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर k chandrashekhar rao ने भी प्रधानमंत्री पद के लिए अपनी दावेदारी पेश कर दी। खम्मम में kcr ने एक विशाल रैली की। रैली में kcr समेत 4 प्रदेशों के मुख्यमंत्री और 5 पार्टियों के नेता शामिल हुए और सबके निशाने पर थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी। लेकिन बीजेपी अभी तेलंगाना में मुख्य विपक्षी दल भी नहीं है, छोटी पार्टी है। तेलंगाना असेंबली में बीजेपी का सिर्फ एक विधायक है। लेकिन आज kcr, arbind kejriwal, भगवंत मान, पिनराई विजयन और अखिलेश यादव के भाषणों से ऐसा लगा जैसे तेलंगाना में kcr का मुकाबला सिर्फ बीजेपी से होगा। केजरीवाल ने कहा कि देश को अब तक खराब नेता मिले, इसलिए देश पीछे रह गया। अब खम्मम में अच्छे नेता जुटे हैं, देश के हालात भी सुधरेंगे। अखिलेश यादव ने कहा बीजेपी सिर्फ लोगों को बांटती है, बीजेपी से देश का भला नहीं होने वाला। और पिनराई विजयन ने कहा कि बांटने वाली ताकतों से मिलकर लड़ना होगा, वरना बीजेपी से मुक्ति संभव नहीं होगी। kcr ने कहा कि हिंदू, मुस्लिम और दूसरे समाज के लोग मिलजुल कर रह सकते हैं, ये उन्होंने तेलंगाना में करके दिखाया है। ऐसा ही माहौल देश में बनना चाहिए और ये तभी होगा जब बीजेपी को सत्ता से हटाया जाए। खम्मम में रैली से पहले kcr, अखिलेश यादव, arbind kejriwal, भगवंत मान, पिनराई विजयन और डी राजा को लेकर यद्राद्री मंदिर गए। ये मंदिर हैदराबाद से करीब 60 किलोमीटर दूर है। kcr ने हजारों साल पुराने इस मंदिर का कायाकल्प 1200 करोड़ की लागत से करवाया है। लक्ष्मी नरसिम्हा का यह मंदिर 1900 एकड़ में फैला है, विशाल मंदिर है। इस मंदिर में kcr ने अपने सभी मेहमानों के साथ पारंपरिक तरीके से पूजा की। करीब एक घंटे तक मंदिर में रहने के बाद kcr पौने दो सौ किलोमीटर दूर खम्मम में रैली के लिए पहुंचे।
लक्ष्मी नरसिंहाय नमः।
हैदराबाद से लेकर खम्मम तक सड़कों के दोनों तरफ नेताओं के बड़े-बड़े कटआउट थे, बैनर्स और पोस्टर्स थे। डी राजा की पार्टी ने भी कभी उनके इतने बड़े कटआउट नहीं लगाए होंगे जितने बड़े कटआउट kcr ने तेलंगाना में लगवा दिए। असल में kcr का मकसद था अपनी पार्टी भारत राष्ट्र पार्टी को नेशनल पार्टी के तौर पर प्रोजेक्ट करना। वो ये दिखाना चाहते थे कि सिर्फ तेलंगाना में नहीं, उत्तर भारत के राज्यों की पार्टियां भी उनके साथ हैं। अखिलेश यादव, arbind kejriwal और भगवंत मान भी अपना इतना जबरदस्त स्वागत और रैली की तैयारियां देखकर गदगद हो गए। उनकी खुशी छुपाई नहीं छुप रही थी।
खम्मम में तो kcr ने जबरदस्त भीड़ जुटाई थी, हजारों लोग रैली में पहुंचे थे। रैली ग्राउंड के चारों तरफ पिंक कलर के बीआरएस के झंडे थे, आसमान में बड़े-बड़े पिंक बलून्स थे और चारों तरफ नेताओं के कटआउट। kcr ने मंच पर नेताओं का स्वागत किया और इसके बाद भाषणों का सिलसिला शुरू हुआ। नेताओं ने इतनी बड़ी पब्लिक मीटिंग का एजेंडा बताया। सबसे पहले अखिलेश यादव ने माइक संभाला। अखिलेश ने कहा कि खम्मम से देश की राजनीति की दिशा बदलेगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने देश भर में विरोधी दलों के नेताओं के खिलाफ अभियान चला रखा है। केंद्र सरकार विपक्ष के नेताओं को परेशान कर रही है। जिन राज्यों में विरोधी दलों की सरकारें हैं उनके साथ नरेंद्र मोदी की सरकार भेदभाव करती है। राज्य सरकारों को परेशान किया जाता है। यह सब बदलना होगा। अखिलेश यादव ने कहा कि अगर यह नहीं बदला तो देश बर्बाद हो जाएगा, लोकतंत्र खतरे पड़ जाएगा। अखिलेश ने यह भी कहा कि अब तो मोदी ने भी मान लिया कि सिर्फ 400 दिन बचे हैं। इसका मतलब बीजेपी को समझ आ गया कि अगले चुनाव में क्या होने वाला है।
ये खम्मम वो धरती है जिसने हमेशा इतिहास बनाने का काम किया है। यहां के लोगों ने बड़ी से बड़ी हुकूमत रही होंगी, ताकतें रही होंगी, उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है। यहां के किसान, यहां के नौजवान, अगर किसान कभी इकट्ठे हुए हैं और अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ा होगा तो यहां के किसान इकट्ठे होकर के अपनी आवाज बुलंद कर करके उस समय की हुकूमत को हिला के रख दिया। मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में जो हालात हैं देश के, जिन परिस्थितियों से हम लोग गुजर रहे हैं, जहां भारत सरकार और खासकर भारतीय जनता पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है, एक एक सरकारें जो चुनी हुई उनको परेशान कर रही है। विपक्ष के लोग जो उनके सामने खड़े होकर के सवाल पूछते हैं, उनको किस षड्यंत्र से उनको दबाया जाए, उनकी छवि कैसे खराब की जाए, ये भारतीय जनता पार्टी की सोची समझी थी रणनीति के तहत काम कर रहे हैं। जो संस्थाएं हमें न्याय देना चाहती हैं, जहां से हम न्याय पुकार, न्याय के लिए पुकार सकते हैं, उन संस्थाओं को भी दबाव बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी कर रही है। अभी कल ही भारतीय जनता पार्टी की मीटिंग खत्म हुई है और उन्होंने कहा कि 400 दिन बाकी हैं। हमें तो लगता था कि ये सरकार तो वो है जो दावा करती थी कि हटेगी नहीं, अब तो वो स्वयं स्वीकार कर रही है कि अब 400 दिन हैं। जो सरकार अपने दिन गिनने लगे जो सरकार अपने दिन बताने लगे, समझ लो ये 400 दिन बाद सरकार रुकने वाली नहीं है। अब तो 399 दिन बचे हैं।
इसके बाद बारी आई भगवंत मान की। भगवंत मान ने अखिलेश यादव की बात को और आगे बढ़ाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी सिर्फ विपक्ष को बर्बाद करने में ताकत लगा रही है, किसी भी तरह से विपक्ष की राज्य सरकारों को गिराने की कोशिश हो रही है। भगवंत मान ने कहा, अगर बीजेपी को हराना है तो विरोधी दलों को मिलकर लड़ना होगा। भगवंत मान ने साफ साफ बता दिया कि उनकी पार्टी kcr से दोस्ती इसलिए कर रही है क्योंकि दोनों की सियासी दुश्मन बीजेपी है।
इन्होंने वादा किया था किसानों की आमदनी दुगनी करने का, जुमला निकला। इन्होंने कहा था बहुत हुई महंगाई की मार, जुमला। इन्होंने कहा था 15 लाख हर घर के खाते में आ जाएगा, जुमला। तो भारतीय जुमला पार्टी बीजेपी जो है वो देश को मिसलीड कर रही है। वो हर चीज हथियाना चाहते हैं, ये भी मेरा हो जाए, ये भी मेरा हो जाए। जिस राज्य में जीतते नहीं है लोगों द्वारा, वहां पे बाई इलेक्शन द्वारा जीत जाते हैं। इस्तीफा दिलवा लो, खरीद लो बंदे, एमएलए खरीद लो। मतलब हिम्मत देखो, आम आदमी पार्टी ने एमसीडी चुनाव में 250 में से 134 सीटें जीती, बहुमत है, लेकिन फिर भी कह रहे हैं जितनी मर्जी आ जाए मेयर हमारा बने।
kcr और केजरीवाल की दोस्ती समझने की जरूरत है। इसमें एक इंटरेस्टिंग कॉमन बात है। दिल्ली के शराब घोटाले में केजरीवाल के करीबी मनीष सिसोदिया आरोपी हैं और इसी घोटाले में kcr की बेटी के कविता का नाम भी आया है, उनसे पूछताछ की गई है। खम्मम में arbind kejriwal ने अखिलेश यादव की बात को आगे बढ़ाया। अखिलेश यादव कह रहे थे कि kcr ने विकास का जो मॉडल बनाया उस मॉडल की कॉपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। लेकिन केजरीवाल को अखिलेश यादव की ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। केजरीवाल ने सबसे पहले अपने दिल्ली मॉडल ऑफ गवर्नेंस की तारीफ की और दावा किया कि चंद्रशेखर राव ने भी उनका मॉडल अपनाया। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन भी उन्हीं का एजुकेशन मॉडल अपना रहे हैं। और फिर केजरीवाल असली मुद्दे पर आए, कहा आजादी के 75 साल के बाद भी भारत डेवलप्ड कंट्री इसलिए नहीं बन पाया क्योंकि इस देश के नेता बहुत खराब हैं। इसलिए अब इस मंच पर जुटे सभी नेता मिलकर देश की राजनीति को बदलेंगे।
मैं कई बार ये सोचता हूं, हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए, 75 साल, फिर भी हमारा देश गरीब क्यों रह गया? फिर भी हमारा देश पिछड़ा क्यों रह गया? हमारे बाद सिंगापुर आजाद हुआ, जापान सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तहस नहस हो गया था, जापान हमसे आगे बढ़ गया, सिंगापुर हमसे आगे बढ़ गया, जर्मनी हमसे आगे बढ़ गया। हमारे में क्या कमी रह गई? हम पीछे क्यों रह गए? हम पीछे इसलिए रह गए क्योंकि जैसे भी मान साहब ने बताया, हमारे देश की राजनीति बहुत खराब है, हमारे देश के नेता बहुत खराब हैं। पहली बार इस देश के अंदर एक उम्मीद की किरण जागने लगी है। इस देश के अंदर कुछ मुख्यमंत्री एक साथ आ रहे हैं, कुछ नेता अखिलेश यादव जी जैसे नेता एक साथ आ रहे हैं, और अब हम सब मिलके इस देश के विकास की चर्चा कर रहे हैं। हम सब मिलके अब राजनीति की चर्चा नहीं करते। आज पूरा दिन सुबह से शाम तक हमने बैठ के चर्चा की कि इस देश के अंदर शिक्षा अच्छी कैसे होनी चाहिए, देश के अंदर अस्पताल अच्छे कैसे होने चाहिए, देश के अंदर सिंचाई अच्छी कैसे होनी चाहिए, किसानों के लिए क्या कर सकते हैं, मजदूरों के लिए क्या कर सकते हैं। देश के कुछ मुख्यमंत्री इकट्ठे होकर ये करने लगे।
और आखिर में सीपीआई के जनरल सेक्रेटरी डी राजा बोले। डी राजा ने कहा कि विरोधी दलों में कौन अच्छा है, कौन छोटा है, कौन बड़ा है, इस कंपटीशन को छोड़ना होगा। विरोधी दलों के नेताओं को अपने निजी हित भी ताक पर रखने होंगे, सबको मिलकर लड़ना होगा, तभी बीजेपी को हरा पाएंगे।
We all will have to come together and work together to fight BJP and defeat BJP. That is the task before everyone. And let us take a pledge from this rostrum and let us move forward with united spirit, and success is ours. And let us tell BJP RSS, they cannot deceive the people. They cannot dismantle the, our republic. And the defeat of BJP is sure.
Interesting बात है कि जिस समय अखिलेश यादव तेलंगाना में बीजेपी पर हमला कर रहे थे, उत्तर प्रदेश सरकार तेलंगाना में इन्वेस्टर्स मीट ऑर्गेनाइज कर रही थी। यूपी के deputy chief minister Brajesh Pathak भी अपने बड़े अफसरों के साथ हैदराबाद में मौजूद थे और उद्योगपतियों से मिलकर यूपी में निवेश करने के मुद्दे पर बात कर रहे थे। अखिलेश यादव ने रैली में कहा कि यूपी में सिर्फ वादे हो रहे हैं, जमीन पर कोई काम नहीं हो रहा, सरकार निवेश के सिर्फ दावे कर रही है, कहीं कोई निवेश नहीं हो रहा। इस पर ब्रजेश पाठक ने कहा कि यूपी की जनता ने तो अखिलेश यादव को वनवास पर भेज दिया है। अब अखिलेश कुर्सी के लिए दूसरे राज्यों में दूसरी पार्टियों के दरवाजों पर फटक रहे हैं, लेकिन इससे कोई फायदा नहीं होगा।
आज telangana की राजधानी हैदराबाद में हम लोग हैं। हैदराबाद में Uttar Pradesh global investor summit के लिए प्रतिबद्धता के साथ अपने ऑफिसर्स के साथ माननीय मंत्रीगणों के साथ हम लोग आए हुए हैं और प्रातःकाल से ही शाम तक लगातार सेशंस चलेंगे। विभिन्न उद्योगपतियों से हमारी बात होगी और शाम को हम लोग रोड शो करेंगे। दूसरी तरफ हमने देखा कि जो विपक्षी दल है समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव यहीं आए हुए हैं और वो तीसरे फ्रंट की तलाश में है। उत्तर प्रदेश की विकास की मुख्य धारा में ले जाने के लिए आदरणीय योगी जी की पूरी ताकत और लगन के साथ लगे हुए हैं। दूसरी तरफ विपक्षी दल लगातार उत्तर प्रदेश में अपनी कुर्सी की भूख को मिटाने के लिए देश के दूसरे हिस्सों में दौड़ रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।